Hey guys, good morning, कैसे हैं आप लोग? आपका मोस्ट welcome हमारे session में। My name is Abhijeet Mishra, I am your G educator. आप देख रहे हैं हमारी क्लास current affairs शो। क्या मैं लाइव हो चुका हूँ दोस्तों? कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप अच्छे होंगे, अपना ख्याल रख रहे होंगे, खूब पढ़ाई कर रहे होंगे, नहा धो लिए होंगे आराम से और बिल्कुल फ्रेश माइंड से हमारा current affairs एंजॉय करेंगे। आज है मंडे, यानी एक पूरे वीक की नई शुरुआत, और I hope कि इस वीक में क्या करना है आपको, आपके पास ब्लूप्रिंट होगा। ब्लूप्रिंट का मतलब प्लानिंग होती है, मतलब है ना पूरे वीक की प्लानिंग, ठीक। और पूरे वीक की प्लानिंग अच्छे से हम करेंगे और वीकेंड में हम प्रॉपर प्लान को इम्प्लीमेंट कर देंगे अपने, है ना, ताकि जो हमने सीखा पूरे वीक में वो हमने, हमें याद है कि नहीं याद है। मतलब it's not about only G A, it's about mathematics, reasoning, सब कुछ, है ना। चलिए तो शुरू करते हैं गाइस अपना session, और आपके लिए कौन कौन सी इन्फॉर्मेशन है सारी हम देंगे आपको, लेकिन उसके पहले कुछ इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा दोस्तों। आपको पीछे हमारे दिखाई पड़ रहा होगा, आ, कल हमने लिया था पूरे जून मंथ का एक टेस्ट, जो पहले मैं इन्फॉर्मेशन दी थी, और वहाँ पर टॉप टेन जो हैं लोग ये हमारे सामने हैं, आप इनके नाम दे सकते हो। फॉर एग्जाम्पल रदीप, रवि, गणेश, ताहिर, आकाश, वर्षा, सुकोमल, ननिता, अनु, अमन, ये टॉप टेन परफॉर्मर है, ठीक है। और उसके बाद हमने टेन टेन पर लिया था वीकली current affairs, और वीकली current affairs में सौ क्वेश्चन थे करीब। और ये भी देखिए, एलॉन, सचिन, आरबी, वर्षा, पायस, वंशिका, मानवेंद्र, नीलाद्री, मुन्ना, अनुष्का, ये उन्होंने टॉप किया था। तो अगर आप भी अपने आप को मोटिवेट करना चाहते हैं डेली बेसिस पर, तो हमारी क्लास में जुड़िए ten ten P M on Unacademy special. दोस्तों ये है हमारी क्लास का स्केड्यूल Unacademy स्पेशल का। डेट इसकी क्या है, टाइमिंग टेन टेन पर हमेशा दस बज के दस मिनट पे रात में हमारी क्लास दी गाइस, ठीक है। टॉपिक हम पढ़ते हैं current affairs एमसीक्यूज। तो मतलब आपकी क्लास होती है एमसीक्यूज डेली, और संडे को टेन टेन पर क्लास आपकी वीकली करंट की होती है। ये शेड्यूल है, याद रखिएगा इसे दोस्तों, ठीक है। और डेट की बात करें फॉर एग्जाम्पल, तो आज हमारी डेट क्या चार है, तो फोर्थ जुलाई को हमारी क्लास होने वाली है, ठीक है दोस्तों। तो अगर आपको मेरी क्लास नहीं मिलती कोई दिक्कत है, तो ये मेरी प्रोफाइल है Unacademy पर, आप जाइए सर्च ऑप्शन पे और मेरी प्रोफाइल फॉलो कर लीजिए, तो आपको मेरे सारे लेक्चर के नोटिफिकेशंस मिलते रहेंगे, ठीक है। ये मेरी प्रोफाइल है, Abhijeet Mishra मेरा नाम। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का अपना session. कम बातें करेंगे because आप बोलेंगे सर आप बातें बहुत करते हो, है ना। तो स्टार्ट करते हैं अपने session से। हमारी पहली इंफॉर्मेशन हमेशा की तरफ रिपोर्ट, इंडिसेस और रैंकिंग्स होगी, और जहां पर आपके सबसे ज्यादा मुंह बनते हैं हम उसकी बात करेंगे यहाँ पे दोस्तों। तो पहली इंफॉर्मेशन हमारी किसके लिए, पहली इंफॉर्मेशन है दोस्तों, जैसे फॉर एग्जांपल हम इंडिया की बात करते हैं, अगर आपको पढ़ाई करनी होती है फॉर एग्जांपल, तो अपने घर से दूर जाते हो, लखनऊ, पटना, दिल्ली, पुणे, है ना, ऐसे आप जाते हो। तो हमारे देश में कौन कौन से पढ़ाई के अच्छे शहर हैं हम जानते हैं। तो पूरे दुनिया की बात करते हैं गाइस, पूरे दुनिया में विद्यार्थियों के लिए कौन सा शहर अच्छा है हम उसकी बात करेंगे। तो एक रैंक आई है, एक क्यूएस, क्यूएस एक ऑर्गेनाइजेशन है, तो क्यूएस ने एक रैंक निकाली है। इसने बताया है कि लंदन पूरे दुनिया में सबसे अच्छा शहर है पढ़ाई करने के लिए बच्चों के लिए, और इंडिया की बात करें तो इंडिया में मुंबई सबसे अच्छा शहर है पढ़ाई करने के लिए। पूरी इंफॉर्मेशन यहां पे आपको दिखाते हैं। देखिए दोस्तों, तो यहां हम क्या बात कर रहे हैं, QS, QS best student cities ranking 2023।
2023 लिखा हुआ, ठीक है। तो QS best student cities ranking 23, ठीक। क्या बोला गया है? London rank best city for the student. पूरे दुनिया में लंदन शहर सबसे बढ़िया शहर है विद्यार्थियों के लिए। और इंडिया की बात करें तो इंडिया में Mumbai tops in the India, ठीक है। लेकिन आपको जान के हैरानी होगी, जहां लंदन पूरे दुनिया में नंबर 1 पर है, वही मुंबई पूरे दुनिया में 103रे नंबर पे, और तब जाके भारत में टॉप किया है, ठीक है। आइए बात करते हैं इसके बारे में पूरी इंफॉर्मेशन के साथ दोस्तों, ठीक है। देखिए पहली इंफॉर्मेशन, हम कौन से रिपोर्ट की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो रिपोर्ट का नाम है QS best student city ranking 2023, QS best student city ranking 2023 release by the QS, ठीक है। और टोटल सिटीज, तो क्यूएस ने 140 शहरों में रैंकिंग की है, 140। तो क्यूएस ने पूरे पूरे दुनिया में 140 सिटीज की रैंकिंग की है, तब ये रैंक आपके सामने है। तो, तो टोटल शहर 140, रिलीज बाय क्यूएस, रिपोर्ट का नाम क्या है दोस्तों? QS best student city ranking, ठीक है। आइए <clears throat> बात करते हैं आपसे इसमें, देखिए क्या पूरी इंफॉर्मेशन। देखिए अब ये जो रैंक है ना, ये जो रैंक है it is based on the several factor such as affordability, ठीक, quality of life, the standard of universities and the views of previous student that have studied in that destination. यानी मोटा मोटा इसमें चार फैक्टर लिए गए। भाई शहर बड़ा अच्छा हो लेकिन विद्यार्थियों के लिए अफोर्डेबल ना हो तो, है ना, अफोर्डेबिलिटी। दूसरा क्वालिटी ऑफ लाइफ, आप कैसी लाइफ वहां जीते हैं। तीसरा द स्टैंडर्ड ऑफ यूनिवर्सिटी, कैसी पढ़ाई होती है, कैसे वहां पे स्टैंडर्ड है ना। और चौथा कि जो वहां से पढ़, पढ़ के बच्चे निकले हैं उनके क्या व्यू हैं about the college, about the their college universities. तो इन चार फैक्टर को लेकर रैंक की गई है, ठीक है। और क्या बोला गया इस, अगर हम दुबई की बात करें तो दुबई इक्यावनवें नंबर पे है, is the best student city in the Arab region. पूरे अरब रीजन की बात करें, पूरे अरब वर्ल्ड की बात करें, है ना, तो दुबई 51 नंबर पे है पूरे ग्लोबल लेवल पे, ठीक है। और वहां का बेस्ट है, उधर का बेस्ट है, ठीक है। Buenos Aires is the best city in the Latin America. तो लैटिन अमेरिकन कंट्री की बात करें तो ब्यूनस आयर्स वहां बेस्ट है, लेकिन दुबई ग्लोबल लेवल पे 51 नंबर पे है और ब्यूनस आयर्स 23वें नंबर पे है। तो एक तरफ हम अरब कॉन्टिनेंट की बात कर रहे थे और एक तरफ हम लैटिन अमेरिकन कंट्री की बात कर रहे थे, ठीक है। तो अरब वर्ल्ड में दुबई टॉप पर है और लैटिन अमेरिकन कंट्री में अर्जेंटीना आपका टॉप पर है, ठीक है, अर्जेंटीना, ठीक, मतलब ब्यूनस आयर्स है ना। तो ब्यूनस आयर्स में से 23वें नंबर पे है, दुबई इक्यावन नंबर पे, ये आपको बताया जा रहा है। अब देखिए आगे बढ़ते हैं, ठीक है। देखिए तो ये है पूरी इंफॉर्मेशन आपके सामने। तो पहले नंबर पे लंदन है, ठीक है, लंदन यूके। नंबर 2 पे सियोल है, साउथ कोरिया, ठीक। नंबर 3 पे म्यूनिक है, जर्मनी, ठीक। नंबर 4 पे ज्यूरिख है, स्विट्जरलैंड, एंड नंबर 5 पे मेलबर्न है, ऑस्ट्रेलिया। तो आपको टॉप <coughs> सॉरी आपको टॉप 5 सिटीज के नाम ऐसे ही पढ़ने हैं, है ना। तो लंदन, सियोल, Munich, Zurich, Melbourne, ये टॉप फाइव सिटीज हैं पूरे दुनिया में। अब बात करते हैं इंडियन सिटीज की, तो मुंबई टॉप पे है और मुंबई जो है वो एक सौ तीसरे नंबर पे है, एक वन जीरो थर्ड। मतलब दुबई इनसे अच्छा है, ब्यूनस आयर्स इनसे अच्छा है, तो मुंबई एक सौ तीन नंबर पे है और इंडिया में टॉप पे है। नंबर टू पे इंडिया में बेंगलुरु है, लेकिन ग्लोबल लेवल पे एक सौ चौदहवें नंबर पे है, वन वन फोर, ठीक। चेन्नई नंबर थ्री पे इंडिया में है, लेकिन ग्लोबल लेवल पे एक सौ पच्चीसवें नंबर पे, ठीक। और न्यू दिल्ली चौथे नंबर पे इंडिया में है, जबकि पूरे वर्ल्ड में ये वन ट्वेंटी नाइन नंबर पे, ठीक है। और अगर हम बात करते हैं सबसे लास्ट कंट्री, तो पोलैंड का L O D Z Lodz one forty number पे है, ठीक है। तो ये है आपके सामने पूरी रैंकिंग जो हमने एक टेबुलर फॉर्म में आपको दिखा दिया, दुनिया के टॉप फाइव सिटीज और इंडिया के टॉप एक दो टॉप टॉप फोर सिटीज के बारे में। लेकिन रैंक बड़ी गंदी है इनकी, है ना। मतलब एक सौ चालीस देशों में हम एक सौ तीसरे नंबर पे आ रहे हैं हमारा टॉप स्टूडेंट, तो ये सोचने वाली बात है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं गाइस, लास्ट कंट्री कौन सी है, लास्ट सिटी कौन सी है, वो भी हमने एक्सप्लेन कर दिया आपको। तो ये थी हमारी पहली इंफॉर्मेशन। I hope कि आपको इन्फॉर्मेशन क्लियर हो गई होगी। नहीं क्लियर है तो एक बार फिर से रिवाइज कर देना हम क्या पढ़ रहे हैं। तो यहाँ पर हम दोस्तों क्या पढ़ रहे हैं, क्या नाम है रिपोर्ट का, तो QS best student city ranking release by QS, total एक सौ चालीस देशों की रैंकिंग हुई है, ठीक है। टॉप फाइव की बात करें इसमें, तो टॉप फाइव में यहाँ पे आपको London, Seoul, Munich, Zurich and Melbourne मिल रहा है, ठीक है। अरब कंट्री की बात करें दुबई, लैटिन अमेरिकन कंट्री की बात करें तो ब्यूनस आयर्स। हालांकि ग्लोबल लेवल पे ये ट्वेंटी थर्ड नंबर पे, फिफ्टी वन नंबर पे, ठीक है। इसमें चार फैक्टर लिए गए हैं, affordability, quality of life, standard of university and previous student का जो व्यू है उसको लिया गया, ठीक है। और बस इतना ही है काफी हमारे लिए। तो ये हमारी पहली इंफॉर्मेशन, आंखों में दिल आना शुरू हो गए, ठीक है। किस बेस पे निकालते हैं, चार बेस बताया तो भैया आपको, चार बेस, आप पांचवा बेस में बना नहीं पाऊंगा बेटा, चार बेस ही है हमारे, है ना। तो वो हमने आपको दिखा दिया। क्लास में टाइम से आइए थोड़ा और नहा वहा के आइए तो दिमाग खुला रहता है, वरना हम फिर ऐसे ही बात करते हैं, ठीक है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ेंगे और अब बात करेंगे आपसे नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन की। और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं हमारी फाइनेंस मिनिस्टर को, ठीक है। देखिए तो finance minister Nirmala Sitharaman release the business reform action plan दो हज़ार बीस in New Delhi. Business reform action plan दो हज़ार बीस, यानी हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट ने हमारे स्टेट गवर्नमेंट को टारगेट दिए थे, हमारे देश में ईज ऑफ डूइंग बिजनेस कैसे अच्छा हो सकता है। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस का मतलब होता है बिजनेस करने में आसानी, ठीक है। तो ये जो आप देख पा रहे हो बिजनेस रिफॉर्म एक्शन प्लान दो हज़ार बीस, इसका ऑब्जेक्टिव यही था, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को बढ़ाना। तो हर इस जो हमारे स्टेट हैं इन्हें कुछ टारगेट दिए गए थे।
और जिन स्टेट ने टारगेट पूरे किए तो हमारी एफएम ने उनको कुछ पार्ट में डिवाइड किया है। टॉप अचीवर, अचीवर, मैं दिखाता हूं आपको, ठीक है। आप पहले इतना समझ लो कि हमारी फाइनेंस मिनिस्टर ने एक लिस्ट जारी की है, एक लिस्ट जारी की है बिजनेस रिफॉर्म एक्शन प्लान में कौन-कौन से स्टेट ने कैसे काम किए हैं बेसिकली, ठीक है। आइए बात करते हैं इसके बारे में पूरी इंफॉर्मेशन, ठीक। दोस्तों रिपोर्ट का नाम क्या है? रिपोर्ट का नाम है ease of doing business report. देखो ये मेन रिपोर्ट है, ease of doing business report, यानी कि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस का मतलब होता है बिजनेस करने में आसानी, ठीक है। तो ease of doing business report निकाली गई है, release by the our finance minister Sitharaman ji, ठीक है, under the plan business reform action plan. तो ये जो ease of doing business report है ये basically business reform action plan के अंतर्गत ही निकाला गया, ठीक है, और release at the Delhi, Delhi में रिलीज किया गया। तो ease of doing business report release by our finance minister under the business and reform action plan. अब इन्होंने अपने लिस्ट में क्या बोला, सुनना बहुत ध्यान से। इन्होंने क्या बोला है इन द रिपोर्ट, सात राज्य हमारे देश के, सेवन स्टेट। अब ये सेवन स्टेट कौन से दोस्तों? आंध्र प्रदेश, गुजरात, हरियाणा, कर्नाटका, पंजाब, तेलंगाना एंड तमिलनाडु। तो साउथ से आपके आंध्र प्रदेश हो गए, तमिलनाडु हो गया, तेलंगाना हो गया, कर्नाटका हो गया, चार स्टेट। गुजरात हो गया पांचवा, हरियाणा छठवां हो गया, पंजाब सातवां हो गया, ठीक। तो ये सात स्टेट हैं जिन्हें हमने क्या बोला, जिन्हें हमने टॉप अचीवर्स बोला है, टॉप टॉप अचीवर्स। तो इस जो रिपोर्ट में हम बात कर रहे हैं ease of doing business report में, तो सेवन स्टेट जो हैं वो टॉप अचीवर्स की लिस्ट में आए। मतलब इन स्टेट ने सबसे अच्छा काम किया अपने स्टेट में ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के लिए। सात स्टेट हैं ये, ठीक है। तो आप देख लो यहाँ पे गुजरात, हरियाणा, पंजाब, ठीक, तमिलनाडु, तेलंगाना, कर्नाटका और आपका आंध्र प्रदेश, चार स्टेट है जो टॉप अचीवर्स में आए। मतलब सबसे अच्छा काम इन्होंने किया है अपने स्टेट में बिजनेस को बढ़ावा देने के लिए, ठीक है। उसके बाद देखिए, उसके बाद आया है अचीवर्स कैटेगरी। पहला था टॉप अचीवर्स और इसमें बेसिकली हिमाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, उड़ीसा, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, छह स्टेट इसमें आए जो कि अचीवर्स में, अचीवर्स में टॉप अचीवर्स में सेवन स्टेट है, छह स्टेट में अचीवर्स, छह स्टेट अचीवर्स में आए। तो हिमाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, उड़ीसा, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, यानी हिमाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, मतलब तीन स्टेट वो है जहां प्रदेश लिखा हुआ है उसके पीछे, ठीक है। उसके बाद आपका उत्तराखंड याद कर लो यू से, चौथा हो गया आपका। उसके बाद आप उड़ीसा याद कर लो, महाराष्ट्र याद कर लो, ठीक, उड़ीसा, उत्तराखंड, महाराष्ट्र, यानी कि ये छह स्टेट हैं जो अचीवर्स में आए, ठीक। अब देखिए आगे नेक्स्ट देखिए, असम, छत्तीसगढ़, गोवा, झारखंड, केरला, राजस्थान, वेस्ट बंगाल, एक दो तीन चार पांच छह सात, सेवन स्टेट इसमें आए हैं, एस्पायर्स में आए हैं, A S P I R E R S, aspirers. तो ये सात लोग एस्पायर्स में आए, यानी टॉप अचीवर, अचीवर, एस्पायर्स।
पहले में सात, दूसरे में छह, तीसरे में सात, ठीक। और देखिए, अब देखिए Andaman Nicobar, Bihar, Chandigarh, Daman and Diu and Nagar Haveli, Delhi, Jammu and Kashmir, Manipur, Meghalaya, Nagaland, Puducherry, Tripura have been clubbed under the emerging business ecosystem state में आए हैं, ठीक। यानी चार कैटेगरी पहले ऐसे समझो, चार कैटेगरी है, top achievers, achievers, aspires and emerging business ecosystem. अब इन चार की बात करें, इसमें देखो एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, इसमें बारह स्टेट और यूटी आए हैं आपके पूरे, ठीक है। तो इस तरह से डिवाइड किया गया। अब आप बोलेंगे सर पढ़ना है क्या पूरा हमें नाम? हाँ पढ़ना पड़ेगा आपको, ठीक है। देखिए आपको टॉप अचीवर्स पढ़ना ही पड़ेगा, सेवन स्टेट है, अचीवर्स पढ़ना पड़ेगा आपको, ये दो तो पढ़ने ही पढ़ने हैं आपको, ठीक। इसके बाद अगर आप चाहें तो एस्पायर्स आप पढ़ लें, ठीक है। और ये देख लीजिए क्वेश्चन कहीं से भी आ सकता है, ये मेरी गारंटी है, क्वेश्चन वो कहीं से पूछ सकते हैं। अब ये आपके ऊपर है कि आप कैसे पढ़ना चाहते हैं, वो आपके ऊपर है। क्वेश्चन कहीं से भी आ सकता है because it is most most important point आज के हमारे सीए में, ठीक है। देख लीजिएगा भाई लोग, तो ये आपके सामने है। मुझे मालूम है कई लोग के मुंह बन रहे होंगे इसमें, अरे यार मैं क्या पढ़े इसमें, क्या सर, अरे सर कैसे पढ़ा देते हैं। हम नहीं पढ़ा देते हैं, ये न्यूज़ हम नहीं बनाते, ये न्यूज़ पीआईबी पर है, न्यूज़ ऑन एयर पे है, आपके लिए इंपॉर्टेंट है, गवर्नमेंट का डेटा, ठीक है। पढ़ लीजिएगा दोस्तों, ठीक। कई लोग दिल बना रहे हैं, लेकिन मुझे मालूम है वो दिल जो है उस दिल में तीर बना हुआ है, नहीं एक दिल नहीं आता जिसमें तीर बना होता है। तो कहने का मतलब दिल तो है, लेकिन दिल हमारा घायल हो चुका है, दिल गलती कर बैठा है ना ये पढ़ के। चलो आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करेंगे नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन की, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब बात करेंगे नेक्स्ट सेगमेंट की। दोस्तों हमने आज आपको दो इन्फॉर्मेशन दी रिपोर्ट इंडिसेस में, यकीन मानिए दोनों इन्फॉर्मेशन एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा ही मिलेगा। आगे बढ़ते हैं, अब बात करेंगे अपॉइंटमेंट और रिजाइन की, ठीक है। और यहाँ पर कौन सी इंफॉर्मेशन है, तो दोस्तों मैं आपको बताऊं, अभी जो मैंने अपना घर बनवाया है उसमें किचन का मॉडल है या फिर जो लाइटिंग वाइटिंग थोड़ी सी है ना, वो मैंने कॉपी किया है पिनटरेस्ट से। आप भी चाहें तो आप अपना मोटिवेशनल कोट की बात कर लो, या फॉर एग्जांपल किचन की बात कर लो, बाथरूम की बात कर लो, हॉल की बात कर लो, सोफे की बात कर लो, ये सब डिजाइन मिल जाती है पिनटरेस्ट पर, ठीक है। ये सिंबल इसका है, बहुत कुछ मिलता है इस पर हालांकि, है ना। तो पिनटरेस्ट के सीईओ हैं मिस्टर बेन सिल्बरमैन, सिल्बर, सिल्वर नहीं सिल्बर, लग रहा है यहाँ ये भी एमपी से बिलोंग करते हैं ना। एमपी वाले क्या होता है, व को ब में बोलते हैं, सिल्बरमैन, ठीक है, स्टेप डाउन। तो पिनस्टेट कंपनी के, पिनटरेस्ट कंपनी के सीईओ मिस्टर बेन सिल्बरमैन जो हैं, उन्होंने अपना पद छोड़ दिया।
इन्होंने इस कंपनी को शुरू किया था आज से 12 साल पहले, और ये 12 साल से कॉन्टिन्यूअस कंपनी के सीईओ थे। नाम क्या है इनका? बेन सिल्बरमैन। इन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। इनकी जगह कौन लेगा, आइए आपको दिखाते हैं पूरी इंफॉर्मेशन, ठीक है दोस्तों। तो पिनइंटरेस्ट इनकॉर्पोरेशन, ठीक है, इसके सीईओ थे मिस्टर, नाम क्या है, बेन सिल्बरमैन, ठीक। इन्होंने क्या किया है, इन्होंने इस्तीफा दे दिया अपनी पोस्ट से, और इनको रिप्लेस कौन करेंगे, बिल रेडी। ये रेडी बैठे हैं, ये रेडी बैठे हैं, बिल रेडी। ये गूगल में काम कर रहे थे पहले, अभी ये पिनइंटरेस्ट में आ गया, ठीक है, इसे याद कर लीजिएगा आप लोग, आपके सामने पूरी इंफॉर्मेशन दोस्तों। तो पिनइंटरेस्ट नाम की कंपनी है जिसके सीईओ थे मिस्टर बेन सिल्बरमैन, उन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है और उनकी जगह लेंगे रेडी। कौन रेडी? बिल रेडी, ठीक है। ये गूगल में काम करते थे पहले, तो ये आपके सामने इंफॉर्मेशन है। Silberman serve as CEO for 12 years, तो 12 साल से कंपनी के सीईओ थे, which began when he co-founded the company in 2010। तो 2010 में कंपनी को फाउंड किया गया था, मतलब फाउंड किया गया था, and he was the co-founder right now that time. Co-founder ये अभी भी होंगे, हालांकि नाम हटता नहीं है, तो ये को फाउंडर भी हैं कंपनी के और इन्होंने इस्तीफा दे दिया, ठीक है दोस्तों। आगे बढ़े, आगे बढ़ेंगे दोस्तों, बात करेंगे आपसे नेक्स्ट इंफॉर्मेशन की अबाउट द पिनइंटरेस्ट। तो ये कंपनी कहाँ की, यूएसए की है, सैन फ्रांसिस्को द हेडक्वार्टर, 10 में कंपनी बनी थी, ठीक है, पहली इंफॉर्मेशन। आगे बढ़ते हैं, रिसेंटली अपॉइंटेड सीईओ। तो हमने आपका ख्याल रखा है कि आप बच्चे हैं, आप भटक जाते हैं तो आप भटके ना, आपके रिवीजन करने के लिए recently appointed CEO, for example Anshul Swami, ये शिवालिक स्मॉल फाइनेंस Bank के सीईओ बने, किसको रिप्लेस किया है वो भी इंफॉर्मेशन हमने आपको दी हुई है। साहस मेहरोत्रा जियो सावन के बने सीईओ बने, कैम्बेल विल्सन एयर इंडिया के बने हैं, ठीक है। और देखिए S N Subramaniam Larsen and Toubro, इन्होंने एएम नाइक को रिप्लेस किया है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट भी है। गोपाल विट्ठल रीअपॉइंट हुए एयरटेल के CEO, and mister Peter Elbers ये इंडिगो के सीईओ बने हैं, ठीक है, ये देख लीजिएगा। उसके अलावा B Govindarajan Royal Enfield, Vinayak Pai Tata Projects, Salil Parekh Infosys and Gaurav Sachdeva JSW one platform, ठीक है। तो हमने रिसेंटली अपॉइंटेड सीईओ की लिस्ट आपको दी है, यकीन मानिएगा गाइस आपकी आंखों में दिल होना चाहिए था इस समय, ठीक है। चलिए, तो एक इंफॉर्मेशन ये हमने आपको दे दी। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, बात करते हैं आपसे दूसरे इंफॉर्मेशन की और बात करेंगे ब्रांड एम्बेसडर की। फैन कोड, इसका एड आजकल टीवी में आ रहा था, fan code. Fan code on board Ravi Shastri as the brand ambassador. तो फैन कोड ने रवि शास्त्री को अपना ब्रांड एम्बेसडर अपॉइंट किया है, फैन कोड, ठीक है। देखिए दोस्तों, तो former Indian team coach and cricketer Ravi Shastri has been appointed as the new brand ambassador for FanCode. FanCode company है दोस्तों, a live content, sports stats and e-commerce marketplace. तो बेसिकली फैन कोड एक लाइव कंटेंट, स्पोर्ट्स स्टैटिस्टिक्स और ई कॉमर्स मार्केट प्लेस है।
तो यहाँ पे फैन कोड कंपनी के ब्रांड एम्बेसडर कौन बन गए? रवि शास्त्री जी। एक इंफॉर्मेशन ये आपके सामने दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, अब बात करेंगे नेक्स्ट इंफॉर्मेशन की। ये भी हमारी ब्रांड एम्बेसडर इंफॉर्मेशन है। पोकर बाजी, पोकर बाजी appoint Shahid Kapoor as the brand ambassador. Poker एक गेम होता है गाइस, बताइए आप लोगों को मेरे ख्याल से, है ना। तो पोकर बाजी कंपनी है जिसने शाहिद कपूर को अपना ब्रांड एम्बेसडर अपॉइंट किया, ठीक है। देखिए पोकरबाजी डॉट कॉम इंडिया, ठीक है, इसने बॉलीवुड एक्टर शाहिद कपूर को अपना ब्रांड एम्बेसडर अपॉइंट किया, ठीक है। यानी आज हमारे पास दो ब्रांड एम्बेसडर की इंफॉर्मेशन थी जो हमने आपको यहाँ पे दे दी, एक रवि शास्त्री फैन कोड और एक पोकरबाजी शाहिद कपूर, ठीक है। दो इंफॉर्मेशन आपके सामने दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, अब बात करेंगे हम लोग नेक्स्ट इंफॉर्मेशन की। रिसेंटली अपॉइंटेड ब्रांड एम्बेसडर, जैसे फॉर एग्जांपल दीपिका पादुकोण, ये पहली इंडियन ब्रांड एम्बेसडर बनी थी लुइस विटन की, ठीक है। Sourav Ganguly Lloyd, Mary Kom Lupin, Vidya Balan Bharat Hexa, Amitabh Bachchan Upgrade, M S Dhoni Garuda aerospace, है ना। ये सब हमने पढ़ाया भी है आपको, रिवाइज भी करवा दिया यहाँ पे, ठीक है। कितनी बार आंखों में दिल बनेगा आज देखो यहाँ पे, ठीक है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, अब थोड़ी बात डिफेंस कर लेते हैं दोस्तों। अगर अपने एयरफोर्स की बात करें तो एयरफोर्स ने हमारे भारत को चारों तरफ से बचाने के लिए अपने कुछ एयर कमांड बनाए। तो एयरफोर्स के पास हमारे देश में पांच कमांड है, पांच एयर कमांड है, जिसमें से एक कमांड है central air command. Central air command जिसका हेडक्वार्टर प्रयागराज इलाहाबाद में है, ठीक है, सेंट्रल एयर कमांड। तो हमारे देश में टोटल पांच एयर कमांड है, एयर कमांड, ठीक है। और इसमें से जो ये हम बात करें यहाँ पर सेंट्रल एयर कमांड, ये प्रयागराज इलाहाबाद में इसका हेडक्वार्टर है, ठीक है। तो air marshal AP Singh, air marshal AP Singh ये अपॉइंट हुए हैं एओसी इन सी। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है air officer, air officer air officer commander in chief, sorry air officer commander in chief. कहने का मतलब गाइस सेंट्रल एयर कमांड के चीफ बने हैं, सेंट्रल एयर कमांड के चीफ बने हैं एयर मार्शल एपी सिंह। पूरी इंफॉर्मेशन देखिए यहाँ पे दोस्तों, देखिए एयर मार्शल एपी सिंह की बात करें गाइस, ठीक है, एपी सिंह ये अपॉइंट हुए हैं air officer commanding in chief, देखो लिखा हुआ है। तो air officer commanding in chief यानी कमांडर यानी चीफ किसका, सेंट्रल एयर कमांड। तो सेंट्रल एयर कमांड के चीफ बने air officer commanding in chief, ठीक है दोस्तों, इसे याद रखिएगा। एक पॉइंट ये हमारा एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन देख लीजिए। The central air command is one of the five operational command of Indian air force, ठीक है। और इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? प्रयागराज उत्तर प्रदेश में है। आपके सामने पूरी इंफॉर्मेशन, ठीक है दोस्तों। आगे बढ़ेंगे, अब बात करेंगे आपसे नेक्स्ट इंफॉर्मेशन की, और ये रही हमारे सामने, ठीक है, रिसेंट डिफेंस अपॉइंटमेंट दोस्तों। जैसे फॉर एग्जांपल हमने पढ़ा था सशस्त्र सीमा बल के नए डीजी कौन बने हैं, मिस्टर एस एल थाउसेन, ठीक है। DG of the bureau of the civil aviation security, civil aviation security कौन बने हैं, जुल्फिकार हसन बने हैं दोस्तों। Director general of the national investigation agency Dinakar Gupta, Dinkar Gupta, ठीक।
हेड ऑफ द रॉ समंत गोयल, इन्हें एक साल का मिला एक्सटेंशन मिला अभी। Director of the intelligence bureau कौन है बेटा? तपन कुमार डेका जी हैं, ये भी अभी पॉइंट में रिसेंटली में, ठीक है। और vice chief of the army staff B S Raju बने हैं। DG of the inspection and safety कौन बना दोस्तों? संजय कपूर बने हैं। General officer commanding of the strategies Chinar corps of the Indian army ये बने हैं अमरदीप सिंह अजुला बने। And first women combat pilot in Indian army captain Abhilasha Barak बनी है, ठीक है। ये सब पढ़ना है आपको, ठीक है दोस्तों। अच्छी इंफॉर्मेशन है आपका, बड़े अच्छे पॉइंट से रीजन यहाँ पे हो रहा है, ठीक है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ेंगे। अब बात करेंगे इजराइल की। तो इजराइल में फिर से एक बार पीएम चेंज हो गए हैं और इस बार इजराइल के नए पीएम बने हैं कौन? यायर लैपिड। तो Yair Lapid become the fourteenth prime minister of the Israel. Yair Lapid जो है ये चौदहवें प्राइम मिनिस्टर बने हैं किसके? इजराइल के, ठीक है। मतलब गठबंधन में ऐसा होता है, गठबंधन ऐसा होता है दोस्तों, है ना। आ, हो सकता हो कि जो हमारे सहयोगी दल हैं वो बेनेट जी को पसंद नहीं कर रहे होंगे, इसलिए ये बन गया, ठीक है। यायर लैपिड बने इजराइल के फोर्टीन्थ प्राइम मिनिस्टर। पूरी इंफॉर्मेशन देखिए दोस्तों। तो Yair Lapid has become the 14th Prime Minister of the Israel. He also became the first Israeli president to appoint a woman to head his office. यानी पहली बार किसी इजरायली पीएम ने अपने ऑफिस के लिए, फॉर एग्जांपल पीएमओ बोलते हैं ना, पीएम इंडिया, तो अपना जो प्राइम मिनिस्टर ऑफिस है उसको लीड करने के लिए किसी महिला को अपॉइंट किया, पहली बार ऐसा हुआ है। और इन महिला का नाम क्या है? नामा शुल्ट्स। नामा शुल्ट्स, ये हिंदी में देखिए लिखा हुआ है, ठीक है। तो इजराइल के फोर्टीन प्राइम मिनिस्टर बन गए हैं मिस्टर यायर लैपिड, ठीक है। और ये पहले प्राइम मिनिस्टर बने जिन्होंने एक महिला को अपॉइंट किया है टू लीड पीएम ऑफिस। इनका नाम क्या है? इनका नाम नामा शुल्स है, ठीक है। Is poised to become the director general of the PM office. ये डीजी बनी है पीएम ऑफिस से, ठीक है। देख लीजिए दोस्तों यहाँ पे। तो एक इंफॉर्मेशन दोस्तों ये हमने दिखा दिया आपको। आगे बढ़ते हैं। Israel capital Jerusalem, currency shekel, currency shekel चलती है यहाँ पे, शेकल शेकल, ठीक है। आगे बढ़े। Recently appointed prime minister Elisabeth Borne France, Anthony Albanese Australia, Hamza Abdi Barre Somalia, Viktor Orban Hungary, Shehbaz Sharif Pakistan के तेईसवें बने हैं ये, Patrick Achi Cote d'Ivoire, Anibal Torres Peru. ये सब आपके लिए दोस्तों याद कर लीजिएगा। हर एग्जाम में इंटरनेशनल अपॉइंटमेंट से क्वेश्चन बनते हैं आपके, ठीक है। ये काम आपका है, ठीक है। पूरी कंपाइल इंफॉर्मेशन आपके सामने दोस्तों, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ेंगे। अब बात करेंगे एफएटीएफ की, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स। अभी कुछ दिन पहले हमने बात की थी गाइस कि पाकिस्तान को इसमें रहना पड़ेगा अभी ग्रे लिस्ट में एफएटीएफ के। तो एफएटीएफ एक बॉडी है पूरे वर्ल्ड के लेवल की, जो कि पूरे दुनिया में मनी लॉन्ड्रिंग, और टेरर फाइनेंसिंग, इनको रोकने के लिए काम करती है। भारत इसका को फाउंड, भारत फाउंडिंग मेंबर भारत इसका है, ठीक है। इसका हेडक्वार्टर पेरिस में है। तो सिंगापुर के टी राजा, टी राजा कुमार सिंगापुर के हैं। सिंगापुर के mister T Raja Kumar take over as the president of the FATF. Singapore के हैं टी राजा कुमार, ये एफएटीएफ के बने हैं प्रेसिडेंट, ठीक है। ये बड़ी इंफॉर्मेशन है दोस्तों। देखिए Indian origin mister T Raja Kumar भारतीय मूल के हैं, ठीक है, has taken over as the president, president of the Financial Action Task Force. यहां मेंशन नहीं है कि ये कौन सी कंट्री से बिलोंग करते हैं, सिंगापुर के हैं, जान लीजिए, ठीक है। तो ये एफएटीएफ के बन गए हैं प्रेसिडेंट, एफएटीएफ के सिंगापुर से हैं। इन्होंने किसको रिप्लेस किया है? He succeed doctor Marcus Pleyer. इन्होंने मार्कस प्लेयर को रिप्लेस किया है, ठीक है। ये देख लीजिएगा, ये बड़ी इंफॉर्मेशन है। और टी राजा कुमार का टेन्योर जो है वो दो साल का है, टू ईयर टर्म, दो साल का है, ठीक है। पूरी इंफॉर्मेशन। टी राजा कुमार सिंगापुर से बिलोंग करते हैं और ये एफएटीएफ के नए प्रेसिडेंट बन गए हैं। इन्होंने रिप्लेस किया है मिस्टर मर-, अ, मिस्टर मार्कस प्लेयर को और दो साल का इनका कार्यकाल होगा। तो ये इंफॉर्मेशन ये हमने दिया आपको, ठीक है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं एफएटीएफ। तो एफएटीएफ को फाउंड किया गया था 1989 में और हेडक्वार्टर्स का पेरिस फ्रांस में है। बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया, हेडक्वार्टर पेरिस फ्रांस में दोस्तों, ठीक है। एक इंफॉर्मेशन ये हमारे सामने। चलिए, तो दो इंफॉर्मेशन बैक टू बैक हमने कंप्लीट कर ली, काफी इंफॉर्मेशन, यानी दो इंफॉर्मेशन रिपोर्ट इंडिसेस में, फिर हमारे पास lot of information from the appointment. और अब हम बात करेंगे बैंकिंग फाइनेंस इकोनॉमी, हमारा नेक्स्ट सेगमेंट और सबसे इंपॉर्टेंट सेगमेंट हमारे एग्जाम के लिए, ठीक है। देखिए दोस्तों, पहली information Reserve Bank of India की अपनी रिपोर्ट आई और रिपोर्ट में हमारे बैंकों में, हमारे बैंक में, अब चाहे वो सरकारी बैंक हो, चाहे वो प्राइवेट बैंक हो, चाहे वो फॉरेन के बैंक जो इंडिया में काम कर रहे हैं, तो हमारे बैंकों में जो डिपॉजिट है in the current account, in the saving account, इसमें क्या देखने को मिल रहा है हम उसकी बात करेंगे, ठीक है। देखिए, तो bank deposit growth moderate to 10% on the year in the March 2022, ठीक है दोस्तों, यानी कि हम 2021-22 की बात कर रहे हैं, ठीक है, 21-22 की। और ईयर खत्म कब हुआ? ईयर खत्म हुआ 31 मार्च 2022 में, ठीक है। तो यही बोला जा रहा है आपसे दोस्तों। यानी इस लाइन का मतलब क्या है? इस लाइन का मतलब है कि 2021-22 के फाइनेंशियल ईयर की बात करें गाइस, तो हमारे देश में जो बैंकों में डिपॉजिट है उसमें 10% ग्रोथ देखने को मिली है, ये आपको बताया जा रहा है। और मॉडरेट बोल रहे हैं, मतलब बहुत अच्छा नहीं है, ठीक ठाक है। तो 10% ग्रोथ देखने को मिली है, यानी बैंकों में जो हमारे डिपॉजिट्स हैं वो 10% बढ़े हैं इन द फाइनेंशियल ईयर 21-22। आइए बात करते हैं इस पूरी इंफॉर्मेशन, ठीक है। देखिए हम क्या बात कर रहे हैं गाइस, तो यहां पर हम बात कर रहे हैं deposit with the schedule commercial bank March 2022। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का एक रिपोर्ट आया सामने, deposit with commercial bank March 2022, ठीक, और release by the Reserve Bank of India, ठीक दोस्तों। अब इसमें क्या बोला गया है, अब इसमें क्या बोला गया देखिए दोस्तों, देखिए बोला गया bank deposit growth year on year moderate to 10% in the March 2022 as compare with the 11.9% a year ago. इसका मतलब दोस्तों देखो सिंपल सी बात है, तो 2021-22 में हमारे देश में जो बैंकों में डिपॉजिट ने ग्रो किया है वो 10% किया है, जबकि अगर हम एक साल पहले की बात करें, मतलब 2020-21 की बात करें गाइस, तो यहाँ पे डिपॉजिट में ग्रो कितना था 11.9%, यानी कि हम, अ, 2020-21 के फाइनेंशियल ईयर से कमी है। तो 2020-21 में हमारे देश में बैंकों में डिपॉजिट ग्रोथ 10% है एज कंपेयर टू 11.9% ईयर एगो। तो आपको यहाँ पे दो ईयर का डेटा यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। आगे बढ़े, आप बोले सर एक बात बताइए, ये हम कैसे कंपैरिजन कर रहे हैं, मतलब ये 10% है तो हमें लगता है कि हम इससे कंपैरिजन करते हैं, नहीं, हम कंपैरिजन करते हैं एक साल पहले से। मतलब फॉर एग्जाम्पल, आ, मतलब ये जो हमारा फाइनेंशियल ईयर पूरा है हम उससे कंपेरिजन कर रहे हैं पूरा। अब मैं एक्सप्लेन करता हूं पूरा, देखिए आगे बढ़िए, आगे बढ़िए, देखिए देखिए अब क्या बोला गया है, current account, saving account and term deposit, ठीक। Current account, saving account and term. Term का मतलब क्या होता है? टर्म का मतलब होता है FD account and RD account, ठीक है, हम इसकी बात करें तो करंट अकाउंट में जो पैसे आए हैं उसमें ग्रोथ हुई है 10.9%, ठीक। सेविंग में ग्रोथ हुई है 13.3% और टर्म डिपॉजिट में 7.9%। तो टर्म डिपॉजिट में ग्रोथ कम है, क्यों कम है? क्योंकि ड्यूरिंग that time हमारे देश में रेपो रेट काफी कम था, that's why bank जो है वो टर्म डिपॉजिट पे कम ब्याज दे रहे थे। लेकिन इस साल रेट्स बढ़े हैं तो ये जो कंडीशन है वो चेंज हो सकती है हमारी। तो करंट अकाउंट में 10.9%, सेविंग में 13.3% एंड टर्म डिपॉजिट में 7.9% की ग्रोथ देखने को मिली है इक्कीस बाईस में, ये आपको बता रहा है। यानी हमने करंट अकाउंट, सेविंग अकाउंट और एफडीआरडी इन सब में आपको ग्रोथ बता दी, कितने ग्रोथ आई है परसेंटेज के, ठीक है। आगे बढ़िए, देखिए The share of the current and the saving account deposit of the commercial bank has increased to 44.8%. इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों, देखिए इसका मतलब क्या हुआ, देखिए यानी मान लीजिए अगर हम Bank की बात करते हैं हमारे देश में, हमारे Bank में मिला जुला के अगर सौ रुपए हैं, सौ रुपए हैं, या इसको हम हंड्रेड परसेंट माने फॉर एग्जाम्पल, तो हमारे देश में जो करंट और सेविंग अकाउंट है इनका शेयर है कितना, 44.8%, यानी 44.8% इनका शेयर है, ठीक। यानी जो बच गया वो एफडीआरडी का शेयर होगा, ठीक है। तो 44.8% एज ऑफ मार्च 2022 in from the 41.7% 3 year ago. 41, यानी ये देखो, यानी दोस्तों ये डेटा कहां से कंपैरिजन हम कर रहे हैं, 3 साल पहले से। यानी अगर हम 21-22 की बात कर रहे हैं गाइस, है ना, तो 3 साल पहले का मतलब क्या हुआ आपका, एक क्या होगा, बीस इक्कीस, एक साल ये हो गया, फिर दो हजार उन्नीस बीस, फिर क्या हो जाएगा दो हजार अठारह उन्नीस, ठीक, यानी एक साल, दो साल, तीन साल, तीन साल पहले, ठीक है। तो कहने का मतलब गाइस कि हम तीन साल पहले का डेटा हम यहाँ पे कंपेयर कर रहे हैं। तो तीन साल पहले जो इनका शेयर था 41.7% था, अब ये बढ़ के 44.8% हो गया। इसके पीछे रिजर्व Bank ने बोला है कि हमारे देश में जो स्टार्टअप्स और एंटरप्रेन्योरशिप है वो बढ़ी है, जिसकी वजह से करंट अकाउंट में पैसा ज्यादा आ रहा है इस समय, तो इसलिए जो करंट और सेविंग का शेयर है वो बढ़ा है हमारा, ये कहना RBI का, ठीक है। तो एक पॉइंट ही हो गया, घबराए ना, मैं कंपाइल कर दूंगा लास्ट में आपको। रिजर्व Bank ऑफ इंडिया का डेटा थोड़ा टेढ़ा होता ही है इस, इस तरह का, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब क्या बोला गया इस the seven state Maharashtra NCR, Maharashtra NCR, ठीक, उत्तर प्रदेश, कर्नाटका, तमिलनाडु, वेस्ट बंगाल एंड गुजरात, ठीक, ये सात राज्य हैं। Together accounted for the 63.3% of the bank deposit in fiscal year 21-22। यानी 21-22 में जो पैसा जमा हुआ, अगर उसको हम 100% माने तो इसमें से 63.3% जो पैसे आए हैं वो केवल इन सात राज्यों से आए, ये आपको बताया, सात राज्यों से आए हैं। एक इंफॉर्मेशन ये है दोस्तों, ठीक। और देखिए, female depositors accounted for 19.8% of the total deposit in March 2022। यानी मार्च 2022 में जो भी, अ, अ, आया है मतलब पैसा, उसमें 19.8% महिलाओं का पैसा जमा है, बड़ा कम पैसा है ना, 19.8%, ये है पॉइंट, ठीक। तो यहां पे आपकी इंफॉर्मेशन खत्म होती है। यानी हमने क्या दोस्तों पढ़ लिया, एक बार देखते हैं फिर से, एक बार हमने पढ़ा क्या एग्जैक्टली में, ठीक। तो हमने क्या पढ़ा दोस्तों, देखिए deposit with schedule commercial bank March 22 की हम बात कर रहे हैं, release by Reserve Bank of India. इसमें क्या बोला है दोस्तों, इसमें क्या बोला गया कि 2021-22 में जो बैंकों में डिपॉजिट बढ़ा है वो कितना बढ़ा है, 10% बढ़ा है, ठीक। और as compare to, uh, sorry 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 as compare with 11.9 a year ago, मतलब 2020-21 में कितना बढ़ा था ये 11.9%, सॉरी 11.9%। पहले तो दो डेटा हमने यहां पे देखा, ठीक। फिर क्या हुआ, फिर उन्होंने क्या बोला कि 2021-22 में जो पैसा जमा हुआ है उसमें करंट अकाउंट का, सेविंग अकाउंट का और टर्म डिपॉजिट का कितना शेयर है ये आपको बताया गया है। कितना शेयर देख लीजिए यहाँ पे, करंट का 10.9, देखो 10.9, ठीक, 13.3 ये था ना, और आपका 7.9।
7.9%। ये ग्रोथ मिली है इंडिविजुअली करंट को, सेविंग को और आपका टर्म डिपॉजिट को। 10.9, 13.3, 7.9%, ठीक है, ये आपको पढ़ना है पहले, ठीक। फिर क्या पढ़ना है गाइस, यहाँ पे क्या बोला गया कि the share of the current and saving account deposit commercial bank इतना है 44.8%। यानी हमारे देश में जो Bank में पैसे जमा है, अगर हम उसकी बात करें तो करंट और सेविंग जो अकाउंट है इनका अपना शेयर 44.8% है, 44.8% अपना शेयर, ये याद रख लीजिएगा, ठीक है। और फिर सात राज्य ऐसे हैं जहां जो कर रहे हैं क्या, 63.3% शेयर, 63.3% तो इनका शेयर अपना है सात राज्यों का, मतलब जितना पैसा जमा हुआ उतने पैसे में से 63.3% पैसा कहां से आया, इन सात राज्यों से आया। तो ये आपको बताया जा रहा है। डेटा थोड़ा बड़ा है लेकिन अब क्या किया जाए, या तो करना ही पड़ेगा हमें। तो ये हमारे सामने इंफॉर्मेशन दोस्तों, ठीक है। एंड फीमेल डिपॉजिटर 19.8% शेयर इनका, ये हो गया पूरा। तो रिजर्व Bank ऑफ इंडिया का डेटा हमने दिखा दिया आपको। अब आगे बढ़ते हैं और बात करेंगे आपसे नेक्स्ट इंफॉर्मेशन की। Reserve Bank of India establishment year 1935, RBI का एक्ट कब आया था, 34 में आया था। Headquarter Mumbai. Shaktikanta Das is governor and Reserve Bank of India के चार deputy governor T Ravishankar ji, M Rao ji, M D Patra ji और एम के जैन जी, ठीक है। चलिए गाइस आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ेंगे। अब बात करेंगे अपने नेक्स्ट इंफॉर्मेशन की और यहां पर हम बात करेंगे स्टेट Bank ऑफ इंडिया की, ठीक। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ऑथराइज कर दिया स्टेट Bank ऑफ इंडिया को इस बार to issue and encash electoral bond, यानी कि स्टेट Bank ऑफ इंडिया ही वो Bank होगा जो इलेक्टोरल बॉन्ड इशू करेगा और पैसे रेस करेगा। अब यहां पे इलेक्टोरल बॉन्ड का मतलब क्या होता है, मे बी जो नए बच्चों को नहीं पता, तो एक बार समझ लीजिए इलेक्टोरल बॉन्ड क्या होता है दोस्तों, ठीक है, ये कैसे काम करता है। फॉर एग्जाम्पल जैसे कोई पॉलिटिकल पार्टी है, जैसे फॉर एग्जाम्पल कोई X Y Z political party, इसको अपना काम करने के लिए डोनेशन चाहिए, डोनेशन चाहिए, ठीक। मान लो फॉर एग्जाम्पल इसको 10 लाख रुपए का डोनेशन चाहिए, ठीक है। तो ये क्या बनाएगा, ये एक बॉन्ड बनाएगा। बॉन्ड का मतलब प्रॉपर स्टैम्प पे लिखा रहेगा कि भाई हम ये पॉलिटिकल पार्टी हैं और हम ये 10 लाख रुपए का डोनेशन लेंगे, मतलब इस पेपर की वैल्यू 10 लाख रुपए, ठीक। अब ये बॉन्ड कहां जाएगा, स्टेट Bank ऑफ इंडिया के पास आ जाएगा, ठीक है। अब मान लेगा इसकी आप क्या हैं, आप इस पॉलिटिकल पार्टी के शुभचिंतक हैं, आप फैन हैं, आप शुभचिंतक हैं, शुभचिंतक हैं और आपको यहां डोनेशन देना है, ठीक। तो आप Bank में जाइए और Bank से बोलिए कि भैया ये जो पॉलिटिकल पार्टी है इसका 10 लाख का बॉन्ड है वो हम खरीदना चाहते हैं, यानी आप 10 लाख रुपए इनको दें एसबीआई को और ये आपको बॉन्ड दे देंगे, इसके मालिक आप बन गए, ठीक।
तो यानी कि आपका पैसा जो है वो पार्टी के पास पहुंच जाएगा इस तरह से, ठीक है। लेकिन आपको इसमें ब्याज नहीं मिलता है। अगर हम किसी और बॉन्ड की बात करें, अगर हम उसमें निवेश करते हैं ब्याज मिलता है, इसमें निवेश नहीं, ये डोनेशन है आपका। तो आपने डोनेट कर दिया, पैसा पहुंच गया पार्टी के पास, आपने डोनेशन किया है, बस ये समझ लीजिए। एक बात और गाइस, इससे फायदा क्या होता है? इससे फायदा ये होता है कि चूंकि आप लोग Bank के थ्रू अपना ट्रांजैक्शन कर रहे हैं, तो जो लोग ब्लैक मनी मनी होता है ना, ब्लैक मनी, ठीक, जो लोग ब्लैक मनी अपना पॉलिटिकल पार्टी को देते थे वो नहीं दे पाएंगे, क्योंकि सब कुछ Bank के थ्रू होगा। नंबर एक का पैसा, तो ब्लैक मनी डोनेशन में नहीं आ पाती। पहले क्या था, पहले कैश था, अब कौन इंसान कहां से पैसे कमा रहा है और सीधे पार्टी कैश दे रहा है, पता नहीं चलता था पहले। तो अब क्या आ गया है, अब आ गया है बॉन्ड आ गया, यानी अगर आपको किसी पार्टी को डोनेट करना है तो आप बॉन्ड के थ्रू करेंगे, ठीक है। आइए पीछे आते हैं। और एक बात और, एक बार अगर एक बार इस पार्टी ने बॉन्ड जारी कर दिया और ये Bank के पास पहुंच गया तो केवल पंद्रह दिन के लिए वैलिड होगा, पंद्रह दिन के लिए, यानी आपको निवेश केवल फिफ्टीन डेज में करना होता है, अदरवाइज फिर ये बॉन्ड खराब हो जाता है, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। चलिए पीछे आते हैं दोस्तों। तो क्या है, यूनियन गवर्नमेंट ने ऑथराइज कर दिया है फिर से एक बार कि स्टेट Bank ऑफ इंडिया है ये इशू करेगा, इन कैश करेगा electoral bond through its 29 authorised branches, यानी कि पूरे देश में 29 ब्रांचेस में ही आपको इलेक्टोरल बॉन्ड मिलेंगे, ठीक है। तो पूरे देश के 29 ब्रांचों में स्टेट Bank ऑफ इंडिया में इलेक्टोरल बॉन्ड मिल रहे हैं। अगर आपको किसी पॉलिटिकल पार्टी सपोर्ट करना है तो सपोर्ट कर सकते हो भाई, ठीक है। ये पॉइंट याद रखिएगा दोस्तों। हाँ, आगे बढ़ते हैं। तो ये आपको ध्यान देना कितनी ब्रांच, उनतीस branch state Bank of India के, ठीक है। तो इलेक्टोरल बॉन्ड की बात करें गाइस, तो ये कैसे काम करता है, तो ये मैंने आपको दिखा दिया यहां पे इमेज में कि पंद्रह दिन ये वैलिड होता है, पंद्रह दिन, ठीक है। उसके बाद फिर इसे कुछ नहीं मानेंगे, फिर ये खत्म हो गया आपका बॉन्ड, ये भी याद रखिएगा, ठीक है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं। On January 29, 2018, the Narendra Modi lead NDA government notified the electoral bond scheme 2018, ठीक है। तो कहने का मतलब गाइस क्या है कि हमारे देश में 29 जनवरी 2018 को हमारे देश के ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ने इलेक्टोरल बॉन्ड इशू किया था 18 में, ठीक है। तो अब बॉन्ड ये क्या होता है मैंने एक्सप्लेन कर ही दिया। ये बॉन्ड आपको Bank से मिलेगा, आपको Bank में निवेश करना होता है, ठीक है, ये भी याद रखिएगा। तो ये बॉन्ड कब आया वो इंफॉर्मेशन हमने आपको दे दी यहाँ पे, ठीक है दोस्तों। चलिए, तो ये इंफॉर्मेशन ये हमारे सामने थी जो हमने एक्सप्लेन कर दी आपको। आगे बढ़ते हैं। स्टेट Bank ऑफ इंडिया, तो state Bank of India nationalise नहीं हुई है, ये बड़ी गलत इंफॉर्मेशन है। तो स्टेट Bank ऑफ इंडिया का स्टैब्लिशमेंट ईयर 1955 है दोस्तों, ठीक। Headquarter Mumbai, Dinesh Kumar Khara is the chairman. और स्टेट Bank ऑफ इंडिया में चार एमडी होते हैं, सबसे नए एमडी हैं आलोक कुमार चौधरी जी, इनको ये इनका नया अपॉइंटमेंट है, इसे भी याद दोस्तों कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए, तो एक इंफॉर्मेशन ये होगी दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ेंगे, अब बात करेंगे हमारे ग्रोथ रेट की, ठीक है। तो यूक्रेन रशिया क्राइसिस अभी खत्म नहीं हुआ है, है? और इंटरनेशनल मार्केट में क्रूड ऑयल के प्राइसेस कॉन्टिन्यूअस बढ़ रहे हैं।
इसको देखते हुए क्रिसिल ने भारत की ग्रोथ रेट को कम कर दिया है। कितना कर दिया देखिए, 7.3% फॉर द फाइनेंशियल ईयर 23, फॉर द फाइनेंशियल ईयर 23 या 13 लिखा हुआ है 2023, ठीक है, यानी 22-23 जिसमें मैं उसकी हम बात कर रहे हैं दोस्तों, ठीक है। हमारा कौन सा फाइनेंशियल ईयर चल रहा है अभी, यही चल रहा है ना 22-23, ठीक है। देखिए दोस्तों, तो हमारे देश की ही है रेटिंग एजेंसी क्रिसिल, तो क्रिसिल ने लोअर कर दिया है इंडिया की रियल ग्रोथ रेट को, ठीक है। कितना, तो पहले 7.8% बोला था इन्होंने, अब कम करके 7.3% कर दिया। इसका मेन रीजन इन्फ्लेशन, इसका मेन रीजन महंगाई। तो भारत की ग्रोथ रेट 2022-23 फाइनेंशियल जो चल रहा है हमारा, इसमें 7.3% रहने की उम्मीद है due to the reason of inflation only. Inflation की वजह से, महंगाई की वजह से इसे कम किया गया है 7.3%, इसे याद रखिएगा, ठीक है दोस्तों। अब रिसेंटली में कौन-कौन सी कंपनी ने भारत की ग्रोथ रेट क्या बोला है उसकी इंफॉर्मेशन आपके सामने है। जैसे मॉर्गन स्टैनली की बात कर लें, एस एन पी की बात कर लें, इक्रा हो गया, एडीबी हो गया, वर्ल्ड Bank, ओईसीडी, तो आपको हम लेटेस्ट इंफॉर्मेशन यहां पर दे रहे हैं टेबुलर फॉर्म। दोस्तों आगे बढ़ते हैं, ठीक, चलिए दोस्तों आगे बढ़ेंगे तो मेरे ख्याल से आपने मेरा वीडियो देख लिया होगा कि हमारे देश में जीएसटी रेट्स में क्या चेंज हुए हैं। नहीं देखा है तो फिर से आप इंफॉर्मेशन देखिए दोस्तों। देखिए तो all rate changes recommended by the 47 GST council to be made effective from the July 18। दोस्तों इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब यह हुआ कि अभी हमारे देश के चंडीगढ़ में जीएसटी काउंसिल की 47 मीटिंग हुई और इस 47th मीटिंग में बहुत सारे जीएसटी रेट को अप एंड डाउन किया गया, ठीक है, मतलब चेंज किया गया, और ये चेंजेस 18 जुलाई से एप्लीकेबल हो जाएंगे, ठीक है। यानी महंगाई में कहीं ना कहीं सरकार ने टैक्सेस ज्यादा बढ़ाए। मैं आपको दिखाता हूं, देखिए दोस्तों क्या है पूरी इंफॉर्मेशन, ठीक है। देखिए तो जीएसटी काउंसिल मीटिंग की बात कर रहे हैं, 47th एडिशन था, कहां पर हुआ, चंडीगढ़ में हुआ। और जीएसटी काउंसिल की मीटिंग को हमेशा लीड करते हैं फाइनेंस मिनिस्टर, जो इस बार सीतारमन जी हैं, ठीक है। तो जीएसटी काउंसिल की मीटिंग 47th edition chaired by the our finance minister and held in the Chandigarh. अब दोस्तों यहां पर क्या इंफॉर्मेशन देखिए दोस्तों यहां पे, तो ऑल जीएसटी रेट चेंजेस, तो जीएसटी रेट में कहां कहां क्या चेंज हुआ है उसकी इंफॉर्मेशन यहां पे हमने आपको टेबुलर फॉर्म में दिया है। आप चाहे ये याद कर लो, ठीक, आप चाहे ऐसे याद कर लो। जैसे फॉर एग्जाम्पल दोस्तों, पहले हमारे देश में चेक पर कोई रेट नहीं था जीएसटी का, अब इसे 18% कर दिया गया। मैप्स एंड चार्ट पर कुछ नहीं था, इसे 12 कर दिया गया है। पेट्रोलियम, कोल, बेट, मैथेन पहले इस पे 5% था, वो 12 कर दिया गया है। साइंस एंड टेक में बराबर ही है 5%, ई वेस्ट में 5 से 18 कर दिया गया है, ठीक है। ये तो है ही है। इसके अलावा पूरी इंफॉर्मेशन यहां पे दोस्तों, कहां कहां क्या चेंज हुआ है उसकी इंफॉर्मेशन हमने यहां पर दी है। ये डायग्राम बेटर है इससे जो यहां पे लिखा हुआ है, इसमें कम आइटम्स हैं, इसमें पूरी इंफॉर्मेशन है आपके लिए। हमारे पीडीएफ में पूरी इंफॉर्मेशन रहेगी, आप याद कर लें। अगर आप मुझसे बोलो सर इसमें इंपॉर्टेंट क्या है, देखिए तो इंपॉर्टेंट क्या है इसमें, पहले जो एक ये इंफॉर्मेशन, ये दो इंफॉर्मेशन और एक तीसरी इंफॉर्मेशन ई वेस्ट, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक। इसके बाद अगर आप मुझसे बात करेंगे तो देखो ई वेस्ट लिखा है यहाँ पर है, ये आपका प्रिंटिंग राइटिंग इंक की बात कर लें, ठीक। और अगर हम बात कर लें तो आपका आ, आ, मशीन फॉर एग फ्रूट नहीं, चालक ही सोलर, सोलर वाटर हीटर देख लीजिएगा, ठीक है। कॉन्ट्रैक्ट फॉर रोड रेलवेज की बात कर लें हम लोग, टेट्रा पैक की बात कर लेते हैं, ट्रांसपोर्ट बाय रोपवे, रोपवे इस बार हमारी गवर्नमेंट का काफी मतलब इस पे फोकस भी है, इस बार के बजट में भी इंफॉर्मेशन रोपवे के बारे में थी, ठीक है। तो ये जो टिक लगाए वो सब इंपॉर्टेंट मेरे हिसाब से, आगे आपकी मर्जी आप कैसे याद करते हो, ठीक है दोस्तों। तो ये सब याद करना जरूरी है हमारे लिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। तो हमारा नेक्स्ट सेगमेंट था बैंकिंग, फाइनेंस और इकोनॉमी का, जो हमने आपको दिखा दिया। अब दोस्तों आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट एग्जांपल एमओयूज और एग्रीमेंट का। दोस्तों देखिए मेरी बात समझिएगा दोस्तों, आपने नाम सुना है इंजीनियरिंग इंडिया लिमिटेड, हमारे देश की एक सरकारी कंपनी इंजीनियर्स इंडिया लिमिटेड, ठीक है, एक कंपनी ये है। अब दोस्तों हमारे देश में अर्ली वार्निंग सिस्टम डेवलप किया जा रहा है फॉर द अर्थक्वेक। ये टेंडर दिया था दिल्ली मेट्रो रेल कॉर्पोरेशन ने। किसको दिया था? देखिए ध्यान सुनना मेरी बात, देखो सीएसआईआर का लैब है चंडीगढ़, ठीक, सीएसआईआर लैब चंडीगढ़, तो central science scientific instrumental organisation, instrument organisation, ठीक है। तो यहां पर हम बात कर रहे हैं किसका, देखो सीएसआईआर सीएसआईओ चंडीगढ़, तो सीएसआईआर का लैब है चंडीगढ़ दोस्तों, ठीक, और ईआईएल, इनके बीच में एग्रीमेंट साइन हुए हैं। अब क्या इसका पूरा मतलब है, ध्यान समझिएगा। देखिए दोस्तों इंजीनियर्स इंडिया लिमिटेड, ठीक, न्यू दिल्ली, और सीएसआईआर का लैब है चंडीगढ़, ठीक है, चंडीगढ़, इन्होंने आपस में एग्रीमेंट किया है for joint commercialisation of earthquake warning system. देखिए अर्थक्वेक वार्निंग सिस्टम का कमर्शियलाइजेशन, इसका मतलब दोस्तों क्या होता है, कमर्शियलाइजेशन मतलब क्या होता है? फॉर एग्जांपल जैसे मान लीजिए मैंने इस, मैंने इस मोबाइल को बनाया, टेक्नोलॉजी, अब इस मोबाइल को मैं किसको से बेचूंगा, कितने पैसे आने चाहिए रेवेन्यू के फॉर्म में, ये सब किसमें आता है, इसकी मार्केटिंग, इसके फाइनेंस, सब कुछ में आता है, कमर्शियलाइजेशन में आता है। यानी दोस्तों क्या है इसका मतलब है कि हमारे देश में सीएसआईआर लैब जो है हमारा चंडीगढ़, इसने अर्थक्वेक वार्निंग सिस्टम डेवलप किया है। अब डेवलपमेंट के बाद क्या होगा दोस्तों, इसे हम किस तरह से कमर्शियल करेंगे, उसके लिए इंजीनियर्स इंडिया लिमिटेड से एग्रीमेंट साइन हुए इनके, ठीक है। देखिए दोस्तों पूरी इंफॉर्मेशन देखिए अबाउट अर्थक्वेक वार्निंग सिस्टम, ठीक, तो develop by the CSIR CSIO, ये बेसिकली चंडीगढ़ का एक लैब है वैसा, ठीक है, is in operation for Delhi metro rail corporation since August 2015, ठीक है दोस्तों। तो सीएसआईआर जो हमारा लैब चंडीगढ़, इसने earthquake warning system already develop किया हुआ है जो दिल्ली मेट्रो के लिए काम कर रहा है। तो मतलब हमने 15 से लेकर 22 तक एक्सपेरिमेंट किया, सब कुछ ठीक है, यानी अब क्या होगा, अब इसे हम बेचेंगे।
डिफरेंट डिफरेंट कॉलेज को, यूनिवर्सिटी को, ऑर्गेनाइजेशंस को पैसे मिलेंगे हमें, कमर्शलाइजेशन। तो इसके कमर्शलाइजेशन के लिए इंजीनियर्स इंडिया लिमिटेड से सीएसआईआर चंडीगढ़ ने एग्रीमेंट किया। ये इसका मेन पॉइंट है, बस और कुछ नहीं पढ़ना है आपको, ठीक है। सिंपल सा पॉइंट है दोस्तों। Engineers India Limited establishment year 1965, Shrimati Vartika Shukla is the CMD, और इनका भी अपॉइंटमेंट नया है, इसे भी आपको याद रखना पड़ेगा। वर्तिका शुक्ला ये फर्स्ट बनी है महिला CMD of the Engineers India Limited, Vartika Shukla, ठीक है दोस्तों। और देखिए सीएसआईआर चंडीगढ़, ठीक है, इसके डायरेक्टर हैं प्रोफेसर सुब्रमण्यम अनंत रामकृष्णन, ये इसके एमडीसी डायरेक्टर है, मतलब सॉरी डायरेक्टर हैं, ठीक है। तो ये पॉइंट दोस्तों हमारा हो गया। तो एग्रीमेंट एमओयूज में हमने एक न्यूज की बात की आपसे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब बात करेंगे मर्जर एक्विजिशन की। मर्जर एक्विजिशन में यहां में दोस्तों हम लोग देख पा रहे हैं यहाँ पे कि गूगल जो है, गूगल ये अपनी किसी एक और कंपनी के थ्रू एयरटेल में निवेश कर रहा है, बड़ा कम शेयर लेकिन कर रहा है। देखिए दोस्तों, तो हमारे देश के कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया ने, कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया ने अप्रूव कर दिया है agreement between the Google International LLC. LLC का मतलब क्या होता है? लिमिटेड लायबिलिटी कंपनी, ठीक है। Google International LLC and Bharti Airtel Limited. इस न्यूज का मतलब क्या है दोस्तों, ध्यान सुनिए। देखिए दोस्तों, कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया, हाँ कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया की बात करें, इन्होंने अप्रूव कर दिया acquisition of a minority stake. Minority का मतलब कम, नॉन कंट्रोलिंग मतलब इतना कम है कि कोई कंट्रोल है ही नहीं है, किसका? गूगल का। एक minority stake, non controlling stake of 1.28% in the Bharti Airtel Limited, ठीक है, बाय गूगल इंटरनेशनल एलएलसी, ठीक है। यानी गूगल की अपनी कंपनी और है गूगल एलएलसी, ये 1.28% शेयर एयरटेल परचेस कर रही है और इसका अप्रूवल भी इसको मिल गया है from the Competition Commission of India, ठीक है। 1.28% शेयर दोस्तों देख लीजिएगा एक बार यहाँ पे, ठीक है, क्या बातचीत हो रही है आपस में, वेरी गुड दोस्तों। तो यहां पर हमने क्या बात की, कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया ने भारती एयरटेल कंपनी के 1.28% शेयर खरीद लिए हैं और इन्हें कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया का अप्रूवल मिल गया है। ये शेयर बड़े कम है, मतलब नॉन कंट्रोलिंग स्टेक है, मतलब इतने कम शेयर है कि ये सॉरी गूगल जो है वो कोई कंट्रोल कर नहीं सकता किस पर, एयरटेल पे। बस वही चीज है, आगे बढ़ते हैं ठीक है। About Competition Commission of India, इसका एस्टेब्लिशमेंट ईयर 2003, न्यू दिल्ली इसका हेडक्वार्टर है। Ashok Kumar Gupta is the chairman और इनका भी नया अपॉइंटमेंट है दोस्तों, ये भी पढ़ लीजिएगा आप लोग, ठीक है, ये जरूरी है। चलिए आगे बढ़ते हैं गाइस। रिसेंट में एक्विजिशन दोस्तों यहां पे हमने क्या किया, यहां पे हमने आपसे हर इधर रिसेंटली में जो एक्विजिशन हुए हैं, जैसे डीबीएस बैंक इंडिया तो स्वा-, स्वाकरण फाइनेंस, जोमैटो तो ब्लैंकेट की बात कर लें, बीसी एशिया इन्वेस्टमेंट की बात करें तो हमने पूरी इंफॉर्मेशन फिर से आपको दी टेबुलर फॉर्म में, तो यहां पर भी एक बार आंखों दिल होने चाहिए, ठीक है। चलिए, तो ये इंफॉर्मेशन यहां पे हमने दे दी आपको दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, अब बात करेंगे नेशनल लेवल न्यूज। तो नेशनल लेवल न्यूज में हमारे पास पहली इंफॉर्मेशन दोस्तों, तो PM Modi inaugurated the first smart campus of the Bosch in the Bengaluru. दोस्तों बॉश, बॉश एक जर्मन कंपनी है। बॉश का काम काफी सारे एरियाज में है, फॉर एग्जांपल जैसे आईओटी में, इलेक्ट्रॉनिक्स में, इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग में, ऑटोमोटिव पार्ट्स में, बहुत जगह। तो बॉश एक जर्मन कंपनी है। इंडिया में मेनली हम लोग जानते हैं इसको इलेक्ट्रॉनिक की फर्म के नाम से, है ना। तो बॉश ने क्या किया है, बॉश ने पहला स्मार्ट कैंपस खोला है बेंगलुरु में अपना, और पीएम मोदी ने इसका इनॉग्रेशन किया। तो बॉश ने यहां पर 800 करोड़ रुपए का निवेश किया है, 800 करोड़ रुपए का, ठीक है। देखिए पूरी इंफॉर्मेशन दोस्तों। तो prime minister Narendra Modi has virtually inaugurated Bosch new campus in Bengaluru built at a cost of the 800 crore रुपए। तो बॉश ने अपना एक नया कैंपस बनाया, पूरी तरह से स्मार्ट कैंपस, और कहां पर? बेंगलुरु में। टोटल निवेश 800 करोड़ रुपए का, ठीक। देखिए, The smart campus will take a lead in the development of the futuristic product and solution for India and for the world. यानी ये जो स्मार्ट कैंपस है, बेसिकली इसका फोकस कहां पर होगा कि फ्यूचरिस्टिक, फ्यूचरिस्टिक टेक्नोलॉजी प्रोडक्ट बने देश के लिए, भारत के लिए और वर्ल्ड के लिए, ये इसका काम है, ठीक है। ये सब पढ़ना नहीं है आपको, केवल ये भावनाओं को समझने वाली बात है, ठीक है दोस्तों। और देखिए, और क्या बोला गया कि over the last 5 year Bosch has invested, ठीक है, ठीक है, ठीक है, पुणे हाउस, ठीक है। कहने का मतलब क्या है दोस्तों, पिछले 5 साल से ये बन रहा था, अब बन के रेडी हो गया है। इसमें कम से कम 10,000 लोग यहाँ पे काम कर सकते हैं, ठीक है। तो बॉश का पहला स्मार्ट सेंटर बेंगलोर में बना 800 करोड़ रुपए में। अब ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि पीएम मोदी ने खुद इसे इनॉग्रेट किया है। बॉश कंपनी जर्मनी कंपनी है, याद रखिएगा, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ेंगे नेशनल अफेयर्स में न्यूज नंबर 2 दोस्तों। और यहां पर हम क्या बात करेंगे, देखिए रिन्यू पावर, रिन्यू पावर एक कंपनी है, ठीक। UNEP, United Nation Environment Programme and SEWA launch project Surya to train women as solar technician. देखिए दोस्तों, तो हमारे देश में एक इनिशिएटिव चलेगा अभी, नाम क्या होगा, प्रोजेक्ट सूर्य, प्रोजेक्ट सूर्य, जिसमें रिन्यू पावर, यूएनईपी एंड सेवा ये लोग मिले काम करेंगे। इनका मेन ऑब्जेक्टिव है कि भारत में जो महिलाएं हैं उनको सोलर टेक्नीशियन के रूप में ट्रेन करना, यानी सोलर के बारे में इनको मतलब इंफॉर्मेशन देना और टेक्नीशियन बनाना, ठीक है। पूरी इंफॉर्मेशन देखिए दोस्तों यहाँ पे देखिए, रिन्यू पावर लिमिटेड कंपनी, ठीक, इसने पार्टनरशिप किया है with the United Nation Environment Programme, ठीक है, and the Self Employed Women's Association of India, Self Employed Women Association of India launch a one of its kind transformative initiative Project Surya, ठीक है दोस्तों। देखिए Renew Power, UNEP and SEWA. SEWA means Self Employed Women's Association of India, मतलब कि ऐसी महिलाएं जो सेल्फ एम्प्लॉयड है, उनका ग्रुप, ये लोग मिलकर भारत में लॉन्च कर रहे हैं प्रोजेक्ट सूर्य, जिसका ऑब्जेक्टिव क्या है, 1000 लो इनकम वुमेन को work in the renewable industry, यानी इनको सोलर टेक्नीशियन बनाना। तो 1000 महिलाओं को ट्रेन किया जाएगा about the solar energy, solar panels, मतलब इनके बारे में जो टेक्निकलिटी होती है वो सब सिखाई जाएगी यहाँ पे, ठीक है। तो 1000 महिलाओं को सोलर इंडस्ट्री में काम मिलेगा, ये इसका मतलब है प्रोजेक्ट सूर्य, ठीक है दोस्तों। देख लीजिएगा यहाँ पे, फिर देख लो एक बार यहाँ पे रिन्यू पावर लिमिटेड कंपनी, सेवा और आपका यूएनईपी, ये लोग मिलके भारत में लॉन्च कर रहे हैं प्रोजेक्ट सूर्य, जिसका ऑब्जेक्टिव है 1000 लो इनकम महिलाओं को टेक्नीशियन बनाना सोलर, ठीक है। The project kick off in Gujarat. अच्छा, इस प्रोजेक्ट की शुरुआत कहां पे? गुजरात में होगी दोस्तों, ठीक। और it will be supported by the government National Skill Development Corporation, और भारत सरकार का national development, national skill development corporation ये भी हेल्प करेगा। तो गुजरात से प्रोजेक्ट लॉन्च होगा। फिर समझने गाइस हम क्या बात कर रहे हैं, प्रोजेक्ट सूर्य की बात कर रहे हैं। प्रोजेक्ट सूर्य, इसका ऑब्जेक्टिव है 1000 महिलाओं को सोलर टेक्नीशियन बनाना। रिन्यू पावर, सेवा, यूएनईपी मिलकर इस पर काम करेंगे। गुजरात से शुरुआत होगी इसकी, और नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन भी इसमें हेल्प करने वाला है। ये पॉइंट आपके सामने है दोस्तों, ठीक है। नेशनल अफेयर्स की बात कर रहे हैं, यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम, इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? नैरोबी केन्या में। ये आपसे बड़ा पूछा जाता है, ठीक है, याद कर लेना। इसकी एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर कौन है? इंगर एंडरसन जी हैं, डेनमार्क ही हैं। इनका भी लास्ट ईयर अपॉइंटमेंट हुआ था हालांकि, ठीक है। Inger Andersen, member country 193, United Nation Environment Programme member country, head कौन है इसका, कहां पे हेडक्वार्टर है, एस्टैब्लिशमेंट ईयर आपके सामने, ठीक है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, अब बात करेंगे स्पोर्ट्स की, और स्पोर्ट्स में हमारे पास इंफॉर्मेशन पहली, Adani Sports Line partner with the Indian Olympic Association as the principal sponsor, principal sponsor, main sponsor, यानी Adani Sports Line company, Adani group की कंपनी स्पोर्ट्स की, अडानी स्पोर्ट्स लाइन, ये आगे आने वाले tournament just like Asian Games, Commonwealth Games, इन सब के लिए ये इंडियन टीम की स्पॉन्सर बनेगी, ठीक है। ये इसलिए देखिए यहां पर दोस्तों पूरी इंफॉर्मेशन रहेगी।
अडानी स्पोर्ट्स लाइन, ये स्पोर्ट्स कंपनी है अडानी ग्रुप की, ठीक, has become an official partner. तो ये ऑफिशियल पार्टनर बन रही है इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन की for upcoming Birmingham Commonwealth Games, Hangzhou Asian Games 2023 में भी होगा हालांकि, एंड पेरिस ओलंपिक गेम्स। तो आने वाले कॉमनवेल्थ गेम्स, एशियन गेम्स और आपके ओलंपिक गेम्स के लिए तो ये क्या रहेगी, टाइटल स्पॉन्सर, मतलब स्पॉन्सर रहेगी, पार्टनर रहेगी, ऑफिशियल पार्टनर रहेगी इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन। और ये ऐसा दूसरी बार हो रहा है, ठीक है, दिस अगेन टाइम। पहली बार, पहली बार टोक्यो ओलंपिक में भी अडानी स्पोर्ट्स लाइन क्या थी, पार्टनर थी, और यहां भी हो जाएगी, ठीक है। तो एक पॉइंट ये दोस्तों हमारा, ठीक। About the Indian Olympic Association, establishment year 1927, headquarter Delhi में, और अनिल खन्ना अभी रिसेंट में अपॉइंट हुए हैं, आपको पता ही है, है ना, ये भी इंफॉर्मेशन रख लीजिएगा। आगे बढ़ेगा इस, आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं आपसे नेक्स्ट इंफॉर्मेशन की, अवार्ड्स एंड ऑनर्स की। अवार्ड एंड ऑनर में हमारे पास पहली information, mister Ashok Soota, Ashok Soota conferred with the CII Quality Ratna Award 2021। CII, Confederation of the Indian Industry, Confederation of the Indian Industry. तो मिस्टर अशोक सूता को Confederation of the Indian Industry का क्वालिटी रत्न अवार्ड दिया गया है। अब ये कौन है भैया, देखो इसके बारे में, देखो दोस्तों, अशोक सूता फाउंडर है और एग्जीक्यूटिव चेयरमैन है of the Happiest Mind Technology. तो एक कंपनी है हैप्पीएस्ट माइंड टेक्नोलॉजी, इसके बेसिकली ये एग्जीक्यूटिव चेयरमैन है, फाउंडर भी है अशोक गुप्ता। तो इनको इस बार का सीआईआई क्वालिटी रत्न अवार्ड दिया गया, ठीक है। हैप्पीएस्ट माइंड टेक्नोलॉजी कंपनी के हेड हैं अशोक सूता, इनको सीआईआई क्वालिटी रत्न अवार्ड दिया गया किसका, ठीक है। ये जो एनुअल सीआईआई क्वालिटी रत्न अवार्ड है ये 19 से लॉन्च किया गया था गाइस, ठीक है। और ये बेसिकली उनको मिलता है जिन्होंने आउटस्टैंडिंग कंट्रीब्यूशन दिया होता है लीडरशिप में, मतलब क्वालिटी मूवमेंट इंडिया, ठीक है। तो ये पढ़ना नहीं है आपको। तो annual CII quality Ratna award mister Ashok Soota को दिया गया और ये किस कंपनी के हेड है, हैप्पीएस्ट माइंड टेक्नोलॉजी के। देखिए इंफॉर्मेशन गाइस हो गई हमारे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब डेज की बात करेंगे, ठीक है। इंपॉर्टेंट डेज में हमारे पास पहली इंफॉर्मेशन, 2 जुलाई को हम लोग इंटरनेशनल डे ऑफ कोऑपरेटिव मनाए इस बार। 2 जुलाई को इंटरनेशनल डे ऑफ कोऑपरेटिव, देखो एग्जैक्टली में इंटरनेशनल डे ऑफ कोऑपरेटिव जो है ये हम लोग फर्स्ट सैटरडे ऑफ जुलाई को मनाते हैं, और इस बार 2 तारीख थी आपकी, ठीक है। तो फर्स्ट सैटरडे ऑफ जुलाई, और थीम है इस बार की cooperative build a better world, cooperative build a better world, ठीक। नेक्स्ट सेकंड जुलाई को दोस्तों वर्ल्ड स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट डे मनाया गया। 2 जुलाई को ही विश्व खेल पत्रकार दिवस मनाया गया, ठीक है। तो सेकंड जुलाई दोस्तों वर्ल्ड स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट डे मनाया गया।
पहली बार ये 1994 में मनाना शुरू किया गया था, ठीक है। तो सेकेंड जुलाई को वर्ल्ड स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट डे मनाया गया। आगे बढ़ते हैं गाइस, 3 जुलाई को international plastic bag free day, international plastic bag free day 3 July, international plastic bag free day दोस्तों। तो 3 जुलाई को international plastic bag free day मनाया गया। ये डे स्टार्ट हुआ था 2008 में दोस्तों, ठीक है। और थीम क्या है इसकी? Global initiative that aim to eliminate the use of the single use plastic bag. Global initiative, हाँ, that aim to eliminate the use of the single use plastic bag, ये थीम है इसकी इस बार, ठीक गाइस। चलिए, तो बाकी मेरा ये मेरी प्रोफाइल Abhijeet Mishra मेरा नाम है गाइस। तो मैंने आपको आज इन्फॉर्मेशन दी कि ये हमारी current affairs क्लास जो होती है हमेशा, इसकी क्लास स्पेशल होगी Unacademy पे 10:10 पर एमसीक्यूज बेस पर, ठीक है। जरूर क्लास लीजिए दोस्तों, ठीक है। Top educators top batches guys, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब Unacademy पर अपकमिंग bank exams के लिए कॉन्टिन्यूअस बैच लाइव हो रहे हैं। सो मेरा सबसे लेटेस्ट बैच 29 को शुरू हुआ है, जहां पर हम जून मंथ सीए की बात कर रहे हैं गाइस, ठीक है दोस्तों। आगे बढ़े तो हमारे जो पेड कोर्स होते हैं, हमारे पेड कोर्स में आपको पूरा सिलेबस कवर कराते हैं हम लोग। आपको उस कोर्स का पीडीएफ मिलता है, मतलब मटेरियल मिलता है हिंदी इंग्लिश में, ठीक। अनलिमिटेड एक्सेस टू टेस्ट मिलते हैं, अनलिमिटेड एक्सेस टू क्लास मिलती है, वीकली क्विज मिलता है गाइस आपको, और डेडिकेटेड डाउट क्लियरिंग सेशन मिलते हैं आपको, ठीक है। और इसके अलावा आस्क डाउट फीचर, अगर आप अपने क्लास में अपने Educator से क्वेश्चन नहीं पूछ पा रहे हो या आप रिवीजन कर रहे हो, कुछ नए क्वेश्चंस बन रहे हैं और कोई हेल्प करने के लिए है नहीं वहां पे, तो उसका स्क्रीनशॉट लीजिए अपने क्वेश्चन का, Unacademy के ऐप पर आइए, वेब पर आइए और डाउट एंड सोल्यूशन पे जाके आपको आस्क के डाउट पे क्लिक करना है। इससे क्या होगा, इससे आप अपने क्वेश्चंस को यहाँ अपलोड कर सकते हो। Unacademy की तरफ से आपको मिल जाएगा सोल्यूशन इसका, ठीक है दोस्तों। अब एडमिशन की बात करते हैं, ठीक है। तो जब आप Unacademy का कोर्स परचेस करते हो, जब पे का ऑप्शन आता है गाइस, तो आपके सामने दो ऑप्शन होते हैं, एक आइकॉनिक और एक प्लस का। अगर आप प्लस में एडमिशन लेते हैं गाइस, तो 24 महीने की फीस पड़ती है आपकी एट ट्रिपल नाइन, ठीक है, और 12 महीने की सेवन फोर डबल नाइन, ठीक है। इसमें भी आप हमारा कोड, हमारा कोड कौन सा है, AVP10, इसे अप्लाई करके आप 10% का डिस्काउंट पा सकते हैं। और अगर आप एडमिशन आइकॉनिक में लेते हैं तो फीस कितनी गाइस, 24 महीने की है दस हजार चार सौ निन्यानवे रुपए, 12 महीने की एट ट्रिपल नाइन। हमारा कोड है AVP10, जिससे आपको 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है, याद रखना दोस्तों, ठीक है। चलिए all set, let's take it. मिलते हैं इसके एमसीक्यूज के लिए टेन टेन पीएम पे ऑन the Unacademy special. और जो हमारा पेड कोर्स है वो तो है ही आज हमारा, ठीक है। Thank you so much guys, अपना ख्याल रखिए, मिलते हैं।